बुधवार 10 अगस्त को दोपहर दो बजे नीतीश कुमार आठवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे, तो वहीं आरजेडी नेता तेजस्वी यादव दूसरी बार डिप्टी सीएम पद की शपथ लेंगे। Bihar के एक विधायकों की महागठबंधन वाली सरकार का फॉर्मूला भी लगभग लगभग तय हो गया है। कहा जा रहा है कि 35 विधायकों का एक मजबूत मंत्रिमंडल बनाने की तैयारियां हैं। जदयू और आरजेडी कोटे से 14-14 मंत्री बनाए जाएंगे, वहीं सात मंत्री अन्य पार्टियों से होंगे। कुल सात पार्टियां इस महागठबंधन में शामिल होंगी। बता दें कि नीतीश कुमार राज्यपाल फागू चौहान से मिलकर अपना इस्तीफा सौंप चुके हैं। इसके बाद वह सीधे राबड़ी आवास पर पहुंचे, जहां उनकी मुलाकात तेजस्वी यादव से हुई। राबड़ी आवास से तेजस्वी यादव के साथ फिर राज्यपाल के पास पहुंचे। दोनों ने राज्यपाल से मिलकर महागठबंधन की सरकार बनाने का दावा पेश किया। नीतीश ने राज्यपाल को एक विधायकों के समर्थन वाली चिट्ठी भी सौंपी। नीतीश के दावा पेश करने के कुछ घंटे बाद राजभवन की तरफ से आज उन्हें शपथ ग्रहण का समय मिल गया है, यानी कि आज दोपहर दो बजे नीतीश की नई सरकार का शपथ ग्रहण होगा। बताया जा रहा है कि महागठबंधन में कुल सात पार्टियां शामिल है, जिसमें जदयू, आरजेडी, कांग्रेस, हम, लेफ्ट समेत दो अन्य पार्टियां भी है। सरकार में सभी पार्टियों की भागीदारी रहेगी। नई सरकार में जदयू और आरजेडी कोटे से चौदह चौदह मंत्री रहेंगे। वहीं कांग्रेस को तीन और लेफ्ट को दो मंत्रालय दिए जा रहे हैं। जीतन राम मांझी की पार्टी को भी एक मंत्रालय दिया जा सकता है। हालांकि अभी तक मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर कोई खबर सामने नहीं आई है। केवल मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम के शपथ ग्रहण की ही बात कही जा रही है। सूत्र तो ये भी बताते हैं कि नीतीश की नई सरकार में 35 मंत्रियों का मजबूत मंत्रिमंडल होगा। सभी पार्टियों को नई सरकार में शामिल किया जाएगा। हालांकि सूचना ये भी है कि आरजेडी ने नीतीश से भारी भरकम गृह मंत्रालय की मांग कर दी है। आरजेडी गृह मंत्रालय अपने पास रखना चाहती है। बता दें कि एनडीए से अपनी राहें अलग करने के बाद नीतीश कुमार ने कहा कि जब तक वह साथ रहे उन्होंने गठबंधन का धर्म निभाया। विधायकों और सांसदों की सहमति के बाद हमने यह फैसला लिया। सभी नेताओं की इच्छा थी कि हम एनडीए गठबंधन से अलग हों। उन्होंने बीजेपी पर जदयू को खत्म करने की साजिश रचने का आरोप भी लगाया है। नीतीश कुमार ने कहा कि बीजेपी ने हमेशा अपमानित ही किया है। जुड़ो दीक्षांत से पाओ छुटकारा कोचिंग इंस्टीट्यूट से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study material.